देखिए ध्यान से नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करते हैं Death_of_a_Partner में ट्रीटमेंट ऑफ प्रॉफिट। देखिए जो प्रॉफिट है, जो जब किसी पार्टनर की डेथ होती है तो उसका प्रॉफिट दो तरीके से निकलता है। एक है आपका टाइम बेसिस और एक है आपका सेल्स बेसिस। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन पेपर में कई बार आ चुके हैं, ठीक है। एक है आपका टाइम बेसिस और एक है सेल्स बेसिस। अब पहले हम बात करते हैं यहाँ पे टाइम बेसिस की। पहचान क्या है पहले ये समझिए कि इसको हम पहचानेंगे कैसे कि टाइम बेसिस का क्वेश्चन कैसे है। पहली बात, नो इन्फॉर्मेशन, आपको कुछ नहीं कह रखा, सिर्फ एक प्रॉफिट दे रखा है, तो that is your time basis. Average profit कह दे, टाइम बेसिस। नेट प्रॉफिट कह दे, time basis. Previous year profit कह दे, प्रीवियस ईयर प्रॉफिट कह दे, that is your time basis. ये क्या है आपका टाइम बेसिस का पॉइंट है, ठीक है। कई बार आपको ये लॉस भी दे सकता है, लॉस ऑफ द ईयर भी कह सकता है, ठीक है। तो ये क्या है आपका टाइम बेसिस है। आप कैसे निकालोगे profit of share of profit of deceased partner. Deceased partner समझते हैं आप क्या है, जो पार्टनर मर रहा है। ए बी सी में से अगर सी जा रहा है तो हम उसका शेयर ऑफ प्रॉफिट निकालना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे इस जगह इन दो सब में से कोई भी एक चीज आ सकती है। आइदर वहाँ एवरेज प्रॉफिट भी आ सकता है, नेट प्रॉफिट भी आ सकता है, प्रीवियस ईयर प्रॉफिट भी आ सकता है, लॉस भी। फिर हम निकालते हैं इसका शेयर। किसका शेयर निकालेंगे, जो मर रहा है। ए बी सी में से सी मर रहा है तो किसका शेयर लिख देंगे यहाँ पे, हम सी का शेयर लिख देंगे। और मल्टीप्लाई निकालते हैं टाइम पीरियड की। अभी टाइम पीरियड क्या होता है, जब तक वो हमारे साथ रहा वो टाइम पीरियड होता है। अब टाइम पीरियड के बाद समझिए, हमारा जो ईयर स्टार्ट होता है वो एक अप्रैल से होता है और थर्टी फर्स्ट मार्च को खत्म होता है। ये टाइम पीरियड है हमारे बीच का। मैंने कहा एक पार्टनर एक जुलाई को मर गया, एक जुलाई शुरुआत कब से हुई होगी, अप्रैल से। अप्रैल, मई, जून, जुलाई को हम काउंट नहीं करेंगे क्योंकि वो एक जुलाई है। तो अगर मंथ होते हैं तो अपॉन में क्या लिखते हैं हम, ट्वेल्व लिखते हैं। क्या लिखते हैं, ट्वेल्व। और मैं यहाँ लिख दूं कि वो बारह जून को मर गया, तो ये क्या बात आ गई, डेज की, बीच में आ गया ना। याद रखना मंथ वाले में या तो एक तारीख कहेगा, या वो तीस या इकतीस तारीख कहेगा, या पंद्रह तारीख कहेगा। अगर वो कहता है कि पंद्रह जून को मरा कोई, तो ठीक है भाई, पंद्रह जून का मतलब क्या है, अप्रैल, मई और जून, कितने महीने हो गए, ढाई महीने, two point five upon twelve, समझ रहे हो ना। अगर आधा है तो पॉइंट फाइव करके कर दो, मगर ये कह रहा बारह जून, तो यहाँ तो कोई आधा नहीं हो सकता ना, यहाँ डेज निकालने पड़ेंगे। क्या निकालने पड़ेंगे, डेज। तो डेज निकालने के लिए अपॉन में क्या लिखते हैं, थ्री सिक्सटी फाइव। आप इसमें इग्नोर करते हैं लीप ईयर को, ignore leap year, leap year को आप इसमें इग्नोर करेंगे, ठीक है, थ्री सिक्सटी फाइव, ठीक है। अब थ्री सिक्सटी फाइव आपका रहेगा, बारह जून अगर इसने कहा है तो अप्रैल, मई और यहाँ पे आ गए जून। तो अप्रैल में कितने दिन होते हैं, तीस, अप्रैल में होते हैं तीस, मई में होंगे इकतीस और यहाँ हो गए जून, तो ये हो गया सेवेंटी थ्री। कितना हो गया? सेवेंटी थ्री। याद रखना डेज हमेशा इसी हिसाब से आते हैं, seventy three, one forty six, two one nine, two nine two और थ्री सिक्सटी फाइव। ये ट्रिक है, ये आपकी एक ट्रिक है। कैसे? अगर seventy three upon three sixty five आता है तो इसका मतलब वन अपॉन फाइव, ये टेबल है, याद रखना आप हमेशा, एक ट्रिक है। एक दो तीन चार पाँच, वन फोर्टी सिक्स आ रहा है, टू अपॉन फाइव, कैलकुलेशन में आपको सिंपल हो जाएगा ये। भाई वो बारह जून को मर रहा है, तिहत्तर दिन हुए, seventy three upon three sixty five. Calculation सही करने के लिए सेवेंटी थ्री का टेबल है फाइव टाइम्स। हमेशा डेज जो है वो इसी तरीके से आएंगे, इससे अलग कभी नहीं आएंगे आपके, ठीक है। तो ये चीज़ आपको समझ में आ गई। ये आपके लिए एक ट्रिक है जिससे आपकी कैलकुलेशन यहाँ कम हो जाएगी, ठीक है। जैसे अगर मैं आपको क्वेश्चन दिखाऊं एक, तो देखिए जरा क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या रखा है, ए बी सी है, अब कुछ नहीं कह रखा, तो रेशो क्या हो गई, one ratio one ratio one. सबसे पहले क्वेश्चन में जो जा रहा है उसका शेयर लिखो, तो ए का शेयर क्या हुआ यहाँ पे, ए का शेयर हो गया यहाँ वन अपॉन थ्री, ठीक है। अब वो मरा कब, तीस जून को, तो टाइम लगाइए अप्रैल मई और जून, कितने महीने हो गए, तीन महीने, तो टाइम पीरियड कितना हो गया आपका, थ्री अपॉन ट्वेल्व। ये बोर्ड में आए हुए क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो इसने क्या कहा यहाँ पे कि जो पार्टनर है, share of profit of deceased partner up to date of death was to be calculated on the basis of average profit. पढ़ने का खेल है सिर्फ, अगर वो एवरेज प्रॉफिट कहता है तो, अगर वो प्रीवियस ईयर प्रॉफिट कहता है तो हम दो हज़ार नौ पे निकाल देते, ठीक है। अगर वो एवरेज ऑफ टू ईयर्स कहता तो वैसे करते। तो हमने एवरेज निकाला, एवरेज आप सभी को निकालना आता है, इन सबको जोड़ दिया, डिवाइड बाय पांच कर दिया, जो आपका आया उस पर क्या निकाल दिया हमने, शेयर और टाइम पीरियड। ये चीज होती है, इसमें और कुछ नहीं है। इसकी एंट्री भी देख ली, पहले मैं दूसरा बेसिस स्टार्ट करता हूं। अब हम आते हैं सेल्स बेसिस पे। सेल्स बेसिस का क्वेश्चन इस बार तीन नंबर में आया हुआ है इस बार के पेपर में। सेल्स बेसिस की पहचान क्या है, नाम क्या आ गया आपका, सेल्स आ गया। पूरे अकाउंट्स में इसके अलावा कहीं और सेल्स वर्ड नहीं है, यह है सेल्स बेसिस। यहाँ पे सबसे पहली बात, आप इग्नोर करेंगे टाइम पीरियड को, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, किसे इग्नोर करेंगे, टाइम पीरियड को। आप निकालेंगे प्रॉफिट ऑफ द पीरियड, क्या निकालेंगे, प्रॉफिट ऑफ द पीरियड. तो प्रॉफिट ऑफ द पीरियड निकलता है total profit upon total sales. आपने पूरे साल में कितना प्रॉफिट कमाया, आपने पूरे साल की सेल्स कितनी करी, मैंने दस लाख की सेल करी, एक लाख प्रॉफिट कमाया, तो मैं एक लाख कहां लिखूंगा ऊपर, और दस लाख कहां लिखूंगा नीचे। Multiply sales up to date of death, कि वो ये कह देगा कि अब जो पार्टनर है उसकी डेट तक, ठीक है, इतनी सेल्स थी, तो हम यहां से निकाल देंगे प्रॉफिट ऑफ द पीरियड. कहने का मतलब क्या है, जैसे अभी हमने क्वेश्चन देखा तीस जून को कोई मरा है, तो कह देगा तीस जून तक का प्रॉफिट इतना है भैया सबका, तो हम क्या करेंगे उसमें शेयर निकाल देंगे। यहां निकालेंगे share of deceased partner. अभी क्वेश्चन कराता भी हूं मैं आपको। तो यहाँ पे लिखेंगे जो भी आपका प्रॉफिट आएगा, प्रॉफिट ऑफ पीरियड जो आप यहाँ पे निकालेंगे, ऑफ पीरियड, और इंटू क्या कर देंगे आप इसमें शेयर। क्या इंटू कर देंगे? शेयर। देखिए आपका बोर्ड का कुछ पेपर है। अब आपके बोर्ड का पेपर मैं आपको पूरा दिखा रहा हूँ इसमें कि बोर्ड के पेपर में किस तरह से क्वेश्चन आपका आया हुआ है। ठीक है, ये देखिए ये आपका पूरा बोर्ड का पेपर है और इस बोर्ड के पेपर में यही क्वेश्चन बिल्कुल तीन नंबर में आपको दिया हुआ है। क्वेश्चन को एक बार पढ़ते हैं और फिर करने की कोशिश करते हैं अभी के अभी। रमेश, राजेश और रमन है जो पार्टनर्स हैं, जिनकी ratio two ratio two ratio one है। यहाँ रमेश की डेथ होती है। सबसे पहले हमने क्या सिखाया था आपको कि अगर आप सॉल्यूशन करेंगे तो यहाँ लिखेंगे पहले रमेश का शेयर, रमेश शेयर। आप खुद सोचिए रमेश का शेयर कितना है। रमेश का शेयर है आपका two upon five, two upon five share हो गया। अब हमने अगर आगे देखें तो यहाँ लिखा आ गया सेल्स, दिख गया आपको सेल्स, कौन सा बेसिस है? Sales basis. अब क्वेश्चन को पढ़िए कि सेल्स फॉर द ईयर, पूरे साल की सेल कितनी है? बारह लाख रुपए। प्रॉफिट ऑफ द ईयर, पूरे साल का प्रॉफिट कितना है? चार लाख रुपए, सॉरी एक लाख बीस हजार रुपए। सेल जब तक की देखो एक अप्रैल से तीस जून तक की सेल कितनी है? चार लाख। आपको यहाँ ये चीज दिखाई दे रही होगी कि मैंने जो लिख रखा है कि सेल्स बेसिस में आपको इग्नोर करना है टाइम पीरियड और आप निकालेंगे प्रॉफिट ऑफ द पीरियड. क्या निकालेंगे आप? Profit of the period. देखिए मैं सॉल्यूशन करूंगा, लिखूंगा profit of the period. Formula जरूर लिखना जिससे आपको नंबर मिल जाए। Total profit upon total sales multiply sales up to date of death. तो टोटल प्रॉफिट कितना है? एक लाख बीस हजार। पढ़ने का फेर है सिर्फ प्रॉफिट ऑफ द ईयर एक लाख बीस हजार, एक लाख बीस हजार आपने यहाँ लिख दिया। टोटल सेल्स कितनी है? बारह लाख, तो बारह लाख आपने यहाँ लिख दिया। और multiply sales up to date of death कितनी है? चार लाख, चार लाख आपने यहाँ पे लिख दिया। ठीक है, आप इसे काटेंगे, ये आएगा टेन, और यहाँ पे प्रॉफिट ऑफ द पीरियड कितना आ गया आपका? प्रॉफिट ऑफ द पीरियड आ गया आपका चालीस हजार रुपए। अब देखो यहां तक तो हमारा आ गया। क्या लिखेंगे? डिसीज्ड पार्टनर कौन है यहाँ पे? रमेश। क्या लिखेंगे? Share of Ramesh in profit. Profit में इसका शेयर कितना है? देखो लिखा हुआ है ना, प्रॉफिट ऑफ द पीरियड कितना है बताओ? चालीस हजार। क्या लिख देंगे? टू अपॉन फाइव। तो आंसर क्या आ गया? सोलह हजार रुपए। क्या आ गया? सोलह हजार रुपए। इतने से काम के आपको यहाँ तीन नंबर मिलेंगे। कह रखा है calculate the Ramesh share of profit till date of death and pass necessary journal entry. अब जनरल एंट्री मैं आपको सिखा रहा हूं कैसे, ये चीज मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गई होगी। ठीक है, फॉर्मूले पे ध्यान देना है। अगर यहाँ पे सिर्फ दे देता एक प्रॉफिट एक लाख बीस हजार रुपए, सेल्स ना कहता, तो आप निकालते share two upon five, time period तीन महीने। शेयर और टाइम पीरियड ये कौन सा बेसिस हो जाता है आपका? टाइम बेसिस। ठीक है, अब आप हम बात समझ रहे हैं इसे जनरल एंट्री की। जर्नल एंट्री, अब जनरल एंट्री जो है, पहला point no change in share of profit. Profit में के शेयर में कोई चेंज नहीं है। जैसे अभी आपने क्वेश्चन देखा कि भाई two ratio two ratio one क्या रखा और कुछ नहीं कह रखा, रेशो में कोई भी चेंज नहीं है। तो अगर हमें प्रॉफिट होता है, अगर हमें प्रॉफिट है तो लिखेंगे profit and loss suspense account debit to में रमेश, जैसा यहाँ पे गया ना रमेश, तो उस पार्टनर का नाम, ठीक है। ये तो होगी प्रॉफिट की एंट्री। अगर हमें होता है लॉस तो बताओ पार्टनर क्या हो जाएगा, debit, partner capital account debit to profit and loss suspense account, ठीक है। और if there is change in change in share ratio, ratio में कोई चेंज है, न्यू रेशो दे दी या एक्वायर कर लिया कुछ भी, तो आप इसे बांट देंगे गेनिंग रेशो में। जैसे आप गुडविल की एंट्री करते हैं, लास्ट वीडियो में हमने बताया था किस रेशो में बांट देंगे आप, गेनिंग रेशो, जिसका फॉर्मूला होता है न्यू माइनस ओल्ड। एक बार क्विक रिकैप करते हैं। यहाँ पे हमने सीखा टाइम बेसिस का प्रॉफिट। देखिए प्रॉफिट दो तरह से होता है, टाइम बेसिस और सेल्स बेसिस। टाइम बेसिस में आपको कहेगा average profit, net profit, previous year profit, जो भी आपको कह रखा है उसमें क्या निकाल दीजिए आप पहले शेयर और टाइम पीरियड, दोनों चीजें लेके चलेंगे किसमें, टाइम बेसिस में। सेल्स बेसिस में ये फॉर्मूला आपको ध्यान रखना है, कई बार वो परसेंटेज दे देगा, कहीं भी वर्ड आपको सेल दिखाई देगा आप वहाँ इग्नोर करेंगे टाइम पीरियड को, ये बात ध्यान से सुन लीजिए बस। वो कह सकता है कि परसेंटेज है हमारे पास क्वेश्चन के अंदर, कोई परसेंटेज कह दी उसने, तो भी हम आराम से इस क्वेश्चन को कर लेंगे, ठीक है।